पाठ 24 अनुच्छेद लेखन paragraph writing. किसी भी विषय पर संक्षेप में अपने विचारों को पूर्ण रूप से व्यक्त करना ही अनुच्छेद कहलाता है। वास्तव में यह निबंध का ही लघु रूप होता है। उदाहरणार्थ, मुड़ो प्रकृति की ओर। प्रकृति और मनुष्य का संबंध अत्यंत पुराना है। प्रकृति से हमें बहुत कुछ मिलता रहा है, पर मनुष्य की स्वार्थी प्रवृत्ति ने प्रकृति का अंधाधुंध दोहन करके प्रकृति के स्वाभाविक संतुलन को बिगाड़ दिया है। मनुष्य प्रकृति से दूर होता चला जा रहा है। पर्वतों एवं जंगलों से वृक्षों को अंधाधुंध काटा जा रहा है। यही कारण है कि पर्यावरण प्रदूषण का खतरा मंडरा रहा है। हमें प्रकृति का विनाश रोकना होगा। मनुष्यों को पुनः प्रकृति की ओर मुड़ना होगा, अन्यथा उसका जीवन और भी कष्टमय हो जाएगा। प्रकृति की गोद में ही हमें सुख समृद्धि एवं शांति मिल सकती है। वाणी एक अनमोल वरदान। कबीर दास जी मधुर वाणी की महत्ता बताते हुए कहते हैं कि ऐसी वाणी बोलिए, मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे, आप हूँ शीतल होए। मनुष्य को हमेशा मधुर वाणी का ही प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि इससे जहाँ एक तरफ स्वयं को तसल्ली मिलती है, वहीं दूसरी ओर सुनने वाले को भी प्रसन्नता होती है। इसलिए हमें मधुर वाणी ही बोलनी चाहिए। मनुष्य मीठे वचनों से दूसरे का हृदय जीत लेता है। वह शत्रु को भी मित्र बनाने की सामर्थ्य रखता है, जबकि कटुभाषी व्यक्ति से सभी दूर भागते हैं। जब मीठे वचन बोलने वाले और सुनने वाले दोनों को आनंदित करते हैं तो मीठा ही क्यों ना बोला जाए। तुलसीदास जी ने भी कहा है कि तुलसी मीठे वचन ते सुख उपजत चहु ओर। विभिन्न संस्कृतियों का संगम। भारत। भारत विविधताओं में एकता वाला निराला देश है। यह अनेकानेक संस्कृतियों के मेल का अद्भुत संगम स्थल है। भारत में विभिन्न धर्मों के अनुयायी रहते हैं। उनकी उपासना पद्धति में भले ही अंतर दिखाई देता हो, पर अंततः वे सभी एक ही परमेश्वर की व्यापक सत्ता को स्वीकार करते हैं।
यहाँ विविध भाषाएँ बोली एवं समझी जाती हैं, पर राष्ट्रभाषा Hindi है। इस देश में वेशभूषा, खान-पान आदि क्षेत्रों में भी विविधता दिखाई देती है, पर ये सभी विभिन्नताएँ ऊपरी हैं, दिखावटी हैं। इनके भीतर एकता की एक सरस धारा प्रवाहमान है। इस देश की एकता मजबूत धरातल पर टिकी हुई है। सभी भारतीय देश की रक्षा को ही प्राथमिकता देते हैं। भारतीय किसान। भारतीय किसान विचार और व्यवहार का धनी है। उसकी पैनी दृष्टि गाँव की कहावतों में स्पष्ट दिखाई पड़ती है। उसकी अनुभूति उसके गीतों में प्रकट होती है। वह परिश्रम से जी नहीं चुराता। जब वह खेतों में उतरता है तो खून पसीना एक कर देता है। मेलजोल किसान के जीवन को बांधने का एक बंधन है। जब खेत में काम अधिक होता है तो वे एक दूसरे की सहायता के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। उनकी आँखें किताबों में लिखे काले अक्षर भले ही न पढ़ सके, किंतु जीवन की गहरी अनुभूतियों को व्यक्त करके वे अपने ज्ञान का परिचय देते हैं। उनके मुँह से अनायास ही निकली कहावतें किसी ज्ञानी के द्वारा दी गई शिक्षा से कम नहीं होती।